नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। उत्तर प्रदेश पीसीएस के लिए चलाया जाए क्रैश कोर्स में आज हम लोग उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान का अगला चैप्टर यानी कि उत्तर प्रदेश के खनिज संपदा संसाधन जल एवं ताप विद्युत योजनाओं को पढ़ेंगे। छोटा चैप्टर है और बिल्कुल फैक्चुअल ही है, फैक्ट पर आधारित है। इनसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, तो हम उन पर ज़्यादा फोकस करेंगे कि कहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बाकी इसमें बहुत ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन करने जैसा इस चैप्टर में भले ही नहीं है, लेकिन फैक्ट की दृष्टि से ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए थोड़ी सी चीज़ों को हम समझते चलेंगे और किस फॉर्म में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है इसको भी हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश सामान्य अध्ययन के सामान्य ज्ञान के इस आज के लेक्चर का हम लोग। तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे उत्तर प्रदेश को, अगर हम खनिज संसाधन की दृष्टि से देखें तो आप सभी लोग इस बात से भलीभांति परिचित हैं कि उत्तर प्रदेश में कोई बहुत ज़्यादा खनिज संसाधन जो है नहीं पाए जाते हैं। और एक जो वर्गीकरण किया जाता है पूरे देश में राज्यों का खनिज संपदा के आधार पर, उसमें उत्तर प्रदेश क्या है, एक निम्न मध्यम श्रेणी का राज्य माना जाता है। किस श्रेणी में आता है? तो पहला क्वेश्चन आपसे यही पूछा जा सकता है कि ये किस श्रेणी में आता है। ये निम्न मध्यम श्रेणी का राज्य है, यानी यहाँ पर बहुत बहुल मात्रा में खनिज संपदा नहीं पाई जाती है। और साथ में यहाँ पर जो महंग महंगे खनिज है, जिनको हम बहुमूल्य खनिज कहते हैं, उस तरह के भी खनिज जो है ज़्यादा नहीं पाए जाते हैं, क्योंकि आप देखेंगे तो सोना भी है तो बहुत कम मात्रा में निकलता है, यूरेनियम के बहुत सीमित भंडार हैं, ये सब अभी आगे हम पढ़ने भी जा रहे हैं। तो खनिज के हिसाब से बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। बाकी उत्तर प्रदेश में सामान्य ज़रूरतों के लिए यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो पाई जाती हैं, क्योंकि गंगा यमुना का मैदान है। अगर हम उत्तर प्रदेश को दो भागों में बांटें, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ से जो है जो ऊपर का पूरा रीजन है ये गंगा यमुना के मैदान का हम मान सकते हैं, और उसके नीचे का जो विंध्य से जुड़ा हुआ और जिसको हम जो है पठारी क्षेत्र कह सकते हैं या प्रायद्वीपीय पठार का जो भाग कहलाता है, तो यही क्षेत्र खनिज के रूप से, खनिज से जो है बहुत ज़्यादा समृद्ध है। थोड़ा सा बुंदेलखंड का भी रीजन इसमें आ जाता है, विशेषकर जो है जो सोन नदी, बेलन घाटी और उसके अलावा प्रयागराज, जौनपुर, गाजीपुर, वाराणसी, चंदौली, भदोही, सोनभद्र और इधर थोड़ा सा बांदा, हमीरपुर, तो ये सब एरिया जो है बुंदेलखंड का और विंध्य जो है माला के नीचे वाला जो एरिया है, ये पूरा जो है खनिज से, जो भी खनिज मुख्य रूप से पाए जाते हैं वो यहीं पर पाए जाते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश खनिज संपदा की दृष्टि से एक निर्धन राज्य है, लेकिन विंध्य की पर्वत श्रृंखला, हिमालय श्रेणी के थोड़े से निचले भाग और कुछ नदी घाटियों में खनिज व उपखनिज पाए जाते हैं और विभिन्न प्रकार की खनिज संपदा उत्तर प्रदेश में विद्यमान है।
अगर प्रमुख रूप से देखेंगे तो दक्षिण के आठ जिले, जो उत्तर प्रदेश का दक्षिणी क्षेत्र जिसकी हमने चर्चा की, यहाँ पर आठ जिले ऐसे हैं जिनमें विशेष रूप से कुछ खनिज जो है बहुतायत में पाए जाते हैं, जिसमें चूना पत्थर आपका आ गया, संगमरमर, सॉफ्ट स्टोन, जिप्सम, तांबा, यूरेनियम, मैग्नेसाइट व एंडलूसाइट, ये सभी जो है कुछ प्रमुख खनिज हैं जिनका हम लोग जो है दोहन करते हैं। इसके बाद अगर हम देखें उत्तर प्रदेश में खनिज संपदा पर आधारित उद्योगों की बात करें तो विकास और उद्योगों की स्थापना के लिए 1955 में भूतत्व एवं खनिज कर्म निदेशालय की स्थापना की गई थी। तो अगला प्रश्न जो आपसे पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश में भूतत्व एवं खनिज कर्म निदेशालय की स्थापना कब की गई थी, तो आपको बताना होगा कि 1955 में की गई थी। उसके बाद एक खनिज विकास निगम बनाया गया स्टेट का, उत्तर प्रदेश खनिज विकास खनिज विकास निगम की स्थापना की गई। इसकी स्थापना कब की गई? 1974 में। तो ये दो डेट्स आप याद रख लेंगे, आपके लिए जो है ये बिल्कुल क्वेश्चन के फॉर्म में ये आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद एक और क्वेश्चन आपका प्रॉबेबल बन रहा है कि उत्तर प्रदेश की पहली खनिज नीति कब आई थी, कब जो है पहली खनिज नीति लागू की गई थी या जारी की गई थी। तो अभी हम लोग खनिज नीति को डिटेल में भी पढ़ेंगे। तो उत्तर प्रदेश की जो पहली खनिज नीति है वो दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे, बस आपको 1998 ये याद रखना है कि पहली खनिज नीति उत्तर प्रदेश की उन्नीस सौ अट्ठानवे में की गई थी। और खनिज को, खनिज संपदा को या खनन कर्म को, खनिज विकास को एक उद्योग का दर्जा प्रदान किया गया था। उद्योग का दर्जा दिए जाने के बाद किसी भी जो है काम को जो है अच्छे से औद्योगिक स्तर पर करना आसान हो जाता है, यही इसकी जो है खासियत होती है। अब उत्तर प्रदेश सरकार की वेबसाइट को अगर हम देखेंगे तो हम देख सकते हैं कि खनिज संपदा में मुख्य खनिज दिए गए हैं जो उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं और उप खनिज भी दिए गए हैं। हालांकि अभी हम इसको जो है किस ज़िले में क्या-क्या पाया जाता है इस, इस स्तर पे भी पढ़ेंगे। तो 12 मुख्य खनिज पाए जाते हैं जिनमें कोयला, andalusite, limestone, sillimanite, rock phosphate, copper, gold, uranium, bauxite, calcite, iron, platinum, ये सभी जो है इसमें शामिल हैं। उप खनिज में हम देखते हैं तो सिलिका सैंड है, ग्रेनाइट, खड्ड मिट्टी, पायरोफिलाइट, डायस्पोर और डोलोस्टोन गिट्टी, डोलोमाइट, सैंडस्टोन, उसके अलावा ग्रेनाइट, डायमेंशन स्टोन, तो ये सभी उप खनिज में आते हैं। तो ये जो है ऑफिशियल वेबसाइट के अनुसार उत्तर प्रदेश में कितने खनिज और कितने उप खनिज पाए जाते हैं ये लिखा हुआ है। तो अगर मोटे तौर पे आपसे पूछ लिया जाए तो 12 खनिज पाए जाते हैं और 11 उप खनिज उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। और उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पे ही पूरी इंफॉर्मेशन शो की गई है कि खनिज वाले जो क्षेत्र हैं वो कौन-कौन से हैं। ये पूरा मैप वहाँ पर दिया गया है। अब इसमें से हम जैसे मान लीजिए गोल्ड की बात कर लेते हैं। गोल्ड आपका यहाँ पर पीले सर्किल में वो एरिया बताया गया है कि गोल्ड कहाँ पाया जाता है। तो देखिए गोल्ड जो है सोनभद्र में आपको दिख जाएगा। सोनभद्र में हाल अभी रिसेंटली जो है गोल्ड के बड़े भंडारों का पता भी चला है। तो सोनभद्र में ही जो है गोल्ड के भंडार पाए गए हैं और बहुत सीमित मात्रा में वहाँ से अभी एक्सकवेशन उसका किया जाता है। इसके अलावा सैंड वगैरह देखेंगे, सैंड, मॉरम, तो ये सब तो पूरी आप देख रहे हैं, पूरी बेल्ट जो है इसी की बनी हुई है। Silica sand, sillimanite, dolomite, china clay, ये पूरा जो है यहाँ पर स्ट्रक्चर के रूप में आपको दिया गया है। हालांकि हम जो है इसको जनपद के नाम के साथ याद करेंगे जो आपके एग्ज़ाम में एक्चुअल में पूछा जाता है। तो आपके एग्ज़ाम के में क्या पूछा जाता है कि बाक्साइट उत्तर प्रदेश में कहाँ पाया जाता है, तो बाक्साइट पाया जाता है चित्रकूट में। कहीं पर बहुत ट्रेस मात्रा में पाया जाता है तो उसका उल्लेख यहाँ पर नहीं है, जो मुख्य रूप से जो पाया जाता है उसकी बात हो रही है, जैसे चित्रकूट में बाक्साइट जो है पाया जाता है। कोयला का जो सबसे बड़ा स्रोत है वो सिंगरौली है, सिंगरौली बेसिन कहते हैं सोनभद्र में। अब ये जो सिंगरौली बेसिन है, सोनभद्र का जो एरिया है, एक्चुअल में जो है प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा होने के कारण यहाँ पर भारी मात्रा में कोयला है, लेकिन अभी जो है उसको उसको निकालने के पूरे संसाधन जो है नहीं बन पाए हैं, या यूँ कह लीजिए अभी उनको निकालने के लिए जो ज़रूरी संसाधन वहाँ पर होने चाहिए थे उस तरह से विकसित नहीं हो पाए हैं। इसीलिए उत्तर प्रदेश का कोयला के उत्पादन में कोई विशेष आप स्थान नहीं देख पाते हैं। मतलब एक अनुमान से पता तो है कि यहाँ पर कोयला है, लेकिन अभी उसको निकालने की जो है वो नहीं है। इसी तरह से डोलोमाइट सोनभद्र, और सोनभद्र को आप देखेंगे सोनभद्र सबसे ज़्यादा, सोनभद्र, मिर्ज़ापुर, ललितपुर, ये सब तीन चार ज़िले ऐसे हैं जहाँ सबसे ज़्यादा आपको खनिज संसाधन मिलेंगे। अब चूना पत्थर की बात कर लें तो चूना पत्थर जो है गुरमा, कनाच, बापूहारी, ये सब मिर्ज़ापुर के जो है स्थल हैं जहाँ पर ये पाया जाता है। उसके अलावा कजराहट में सोनभद्र में पाया जाता है, ये सब इसकी खदानें हैं। गेरू, गेरू आप जानते हैं जिससे गेरुआ रंग बनता है और गेरू को पोता जाता है, तो ये कहाँ से निकलता है? ये बांदा से निकलता है। लौह अयस्क पूछा भी जा चुका है पहले, लौह अयस्क ललितपुर में पाया जाता है। जिप्सम पाया जाता है आपका हमीरपुर और झांसी में। ये सुमेलन में क्वेश्चन आते हैं, इसलिए थोड़ा सा आपको इस पर ध्यान देना होगा। अब हीरा, हीरे का कोई विशेष उत्तर प्रदेश में नहीं है, बस हीरा बहुत सीमित मात्रा में, ये कह लीजिए कि नॉमिनल, नगण्य रूप से जो है कहाँ मिलता है, मिर्जापुर में और बांदा में ये मिलता है। क्योंकि पूरे देश में ही अगर हम देखेंगे तो हीरा जो है अकेले कर्नाटक के द्वारा ही उत्पादन किया जाता है, भले ही वहाँ पर संसाधन कई और जगह मौजूद हैं, मतलब भंडार मौजूद हैं, लेकिन जो उत्पादन है वो केवल और केवल कर्नाटका के द्वारा किया जा रहा है। अब जो है सैंड, कांच बालू जिसे हम कहते हैं, तो कांच बालू जो है इलाहाबाद जो है वर्तमान आपका प्रयागराज हो गया, बांदा, चित्रकूट, अलीगढ़ यहाँ पाया जाता है। एंडुलुसाइट, और ध्यान रखिएगा जहाँ पर एक ज़िले में एक ही खनिज पाया जा रहा है उस तरह का जो सुमेलन में इम्पॉर्टेंट हो जाता है। जैसे एंडोलुसाइट है, ये पूछा जा सकता है, ये मिर्जापुर में है। फिर पारोफिलाइट है, अब ये महोबा, झांसी, ललितपुर, हमीरपुर सब जगह पाया जा रहा है। सेलखड़ी है, ये आपका हमीरपुर झांसी में। रॉक फॉस्फेट कहाँ पाया जा रहा है? ललितपुर में। तो अब ये जो है महत्वपूर्ण हो गया। इस तरह से पायराइट है, ये सोनभद्र है। पायराइट को और क्या कहते हैं? मूर्खों का सोना, क्योंकि वो देखने में सोने जैसा लगता है। पोटास लवण इलाहाबाद, चंदौली, झांसी, बांदा, सोनभद्र। एक्चुअल में इलाहाबाद इसमें इसलिए अभी लिखा हुआ है क्योंकि ये जो है वेबसाइट में जो है पुराना ही नाम वहाँ पर अभी भी अंकित है। फायर क्ले, अब ये बासी मकरी खो, ये मिर्जापुर के क्षेत्र हैं और सोनभद्र दो जगह पाया जाता है। तांबा सोनराई क्षेत्र है, कहाँ का? ललितपुर का, वहाँ पाया जाता है। इसके बाद अभी लिस्ट ख़त्म नहीं हुई है क्योंकि कुछ और बचे हैं, जैसे गोल्ड, गोल्ड पूछा जाता है अक्सर, तो शारदा एवं रामगंगा की रेत में थोड़ा बहुत पाया जाता है। परसोई क्षेत्र जो है सोनभद्र का और बेरवार क्षेत्र ललितपुर का है। और अभी रिसेंटली जो है जीएसआई का एक जो है बड़ा सर्वे हुआ था, सर्वे पहले हुआ था लेकिन उसकी स्टडी की रिपोर्ट्स जो है अभी साल दो साल पहले आई थी, तो वहाँ 2022 में सम, जो है संभवतः, तो ये जो है डिक्लेयर हो गया कि सोनभद्र में भारी मात्रा में सोने की जो है भंडार हैं, लेकिन अब उसका एक्सकवेशन कैसे किया जाएगा, कब किया जाएगा, वो सब जो है आगे की चीज़ें हैं। यूरेनियम के बारे में, क्योंकि यूरेनियम जो है एक रेयर अर्थ मटेरियल भी है, एक बहुमूल्य खनिज भी है, तो यूरेनियम बहुत ही सीमित मात्रा में ललितपुर में पाया जाता है। फिर संगमरमर मिर्जापुर और सोनभद्र में पाया जाता है, सैंडस्टोन मिर्जापुर में पाया जाता है, ग्रेनाइट जो पत्थर होता है महोबा, ललितपुर और जो है हमीरपुर, ये जो है बुंदेलखंड रीजन हो गया। सिल्लोमिनाइट जो है सोनभद्र में पाया जाता है, फेल्सपार झांसी में पाया जाता है और चाइना क्ले जिससे जो है बर्तन इत्यादि बनते हैं, ये सोनभद्र में पाया जाता है। अब आगे चलते हैं, अब एक एक करके कुछ जो है सिंगल सिंगल फैक्ट्स को हम लेते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश में किस तरह की श्रेणियों में या किस तरह की नदी घाटियों में खनिज पाए जाते हैं, तो उत्तर प्रदेश में जो विंध्य क्रम की श्रेणियां हैं, जिसके बारे में हमने पहले ही चर्चा की है कि विंध्य क्रम की जो श्रेणी है उसमें पाया जाता है, बुंदेलखंड रीजन में जो है पाया जाता है, और साथ में हिमालय श्रेणी के निचले एरिए में जो है थोड़ा बहुत खनिज जो है नदी घाटियों में पाए जाते हैं। उसके बाद जो है अगर एंडोलुसाइट व डायस्पोर की बात करें तो ये उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश का जो है देश में खनिज संसाधन का मुख्य धारक है, यानी उत्तर प्रदेश एंडोलुसाइट और डायस्पोर के मामले में भारत में अपनी एक पहचान रखता है। यहाँ पर यही ऐसे खनिज हैं जिनका ज़्यादा महत्व है उत्तर पूरे देश के भंडार में और उत्पादन में। डायस्पोर खनिज जो है इसका उत्पादन कहाँ पर होता है, हमने पीछे भी देखा था, हमीरपुर ज़िले में। तो डायस्पोर के बारे में अगर आप पूछा जाए कहाँ पाया जाता है, क्योंकि ये भारतवर्ष में सबसे ज़्यादा जो है उत्तर प्रदेश में पाया जाता है, तो हमीरपुर में जो है डायस्पोर पाया जाता है। अब इसके बाद हम चूना पत्थर की बात करें तो इसका सर्वाधिक उपयोग कहाँ पर होता है चूना पत्थर का? चूना पत्थर से जो है सबसे ज़्यादा यूज़ उसका सीमेंट इंडस्ट्री में होता है, सीमेंट बनाने में किया जाता है। और इसका जो उत्खनन है उत्तर प्रदेश में वो सबसे ज़्यादा मिर्ज़ापुर में होता है और सोनभद्र के कजराहट एरिया में होता है। यहाँ पर खानों के नाम लिखे हैं, आप चाहें तो उसको याद रखिए, चाहे तो ना रखिए। मेन आपको ये पता होना चाहिए कि मिर्ज़ापुर और कजराहट में चूना पत्थर सर्वाधिक इसका उत्खनन किया जाता है। इसी तरह से हमने डोलोमाइट पढ़ा था। डोलोमाइट का क्या उपयोग होता है? इसका उपयोग जो है आयरन एंड ओर यानी लौह अयस्क या लौह इस्पात कह लीजिए, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री में किया जाता है। और इसका उत्खनन उत्तर प्रदेश के सोनभद्र और बांदा जिलों में किया जाता है। और यहीं से चाइना क्ले का भी उत्खनन होता है, जो हम लोगों ने अभी पीछे पढ़ा था। फिर आगे बढ़ते हैं, भवन निर्माण में बहुत सारे पत्थर यूज होते हैं, आप लोग नाम सुनते रहते होंगे, जैसे बलुआ पत्थर है, क्वार्टजाइट है, ग्रेनाइट है, डोलोमाइट है। तो अब ये किन किन जिलों में पाए जाते हैं, कौन कौन से पाए जाते हैं, तो उत्तर प्रदेश सरकार की वेबसाइट के अनुसार जो है ये कौन कौन से जनपद हैं। तो सबसे पहले हम आगरा की बात कर लें तो आगरा में बलुआ पत्थर, पटिया, चौका, गिट्टी और एसलर इत्यादि पाया जाता है। तो इसमें जो मुख्य है वो आप याद रखिए कि बलुआ पत्थर जो है ये आगरा, फिर प्रयागराज में बलुआ पत्थर और क्वार्टजाइट है। अब इससे जो है जो बनने वाली चीज़ें सेलिंग, गिट्टी, पटिया, ये सब आपको ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, केवल मुख्य जो है जो खनिज है वो याद रखिए। फिर महोबा, हमीरपुर, जालौन और झांसी, ये पूरा जो बुंदेलखंड में है, इसमें ग्रेनाइट जो है और किस फॉर्म में पाया जाता है, खंडा, गिट्टी, ब्लॉक, ये उसके आगे लिखा है, तो उसकी बहुत ज़्यादा परीक्षा की दृष्टि से आवश्यकता नहीं है। मथुरा में क्वार्टजाइट पाया जाता है और ललितपुर में ग्रेनाइट पाया जाता है और बलुआ पत्थर पाया जाता है। मिर्जापुर में बलुआ पत्थर किस फॉर्म में पाया जाता है यहाँ पर लिखा है। सोनभद्र में डोलोमाइट, ग्रेनाइट, बलुआ पत्थर, ये सभी कुछ पाया जाता है। उसके बाद चंदौली में भी बलुआ पत्थर पाया जाता है। तो इसको सबसे अच्छा तरीका याद करने का कि बलुआ पत्थर आप लिख लीजिए और उसके आगे जहाँ जहाँ पाया जा रहा है उसको लिख लीजिए, तो आपको पता रहेगा कि हाँ बलुआ पत्थर जो है उत्तर प्रदेश में कहाँ कहाँ पाया जाता है।
आगे बढ़ते हैं, फिर से हम थोड़ा सा कोयले की बात कर लेते हैं, क्योंकि कोयला जो है एक महत्वपूर्ण खनिज संसाधन है और उत्तर प्रदेश में जो कोयला है वो मेन सिंगरौली बेसिन जो है, सिंगरौली घाटी है सोनभद्र की, वहाँ से उसका उत्पादन होता है। लेकिन आपसे प्रश्न ये पूछा जाता है कि कौन सी कंपनी उत्तर प्रदेश में इसका उत्खनन और उत्पादन करती है, तो इसका खुदाई का जो काम है वो कोल इंडिया लिमिटेड करती है, क्योंकि ये जो है पूछा जा सकता है। उर्वरक उद्योग में उद्योग में जो उपयोगी होता है रॉक फॉस्फेट, इसका सबसे ज़्यादा भंडार कहाँ पर उत्तर प्रदेश में पाया जाता है? ललितपुर में पाया जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि खनिज बहुल ज़िले कौन से हैं। आपसे कभी पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश के खनिज बहुल ज़िले कौन से जहाँ पर बहुलता से पाया जाता है, तो प्रयागराज हो गया, मिर्जापुर, झांसी, सोनभद्र, हमीरपुर, बांदा, महोबा, जालौन और ललितपुर जो है खनिज बहुल जिलों की श्रेणी में आते हैं। ये उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा किया गया वर्गीकरण है। इसके बाद उत्तर प्रदेश में इमारती पत्थर की प्राप्ति मिर्जापुर और चुनार क्षेत्र में मेजरली होती है। और उत्तर प्रदेश में कांच बनाने वाली जो बालू होती है उसकी प्राप्ति गंगा यमुना नदियों की जो है जो रेत होती है वहाँ से की जाती है। मुख्य भंडार जो है इसका चित्रकूट में है और साथ में प्रयागराज जिलों में है। तो ये आप जो है इसको याद रख सकते हैं। फिर तांबा की बात कर लेते हैं। तांबा भी उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा मात्रा में तो नहीं पाया जाता है, लेकिन जो भी थोड़ा बहुत पाया जाता है वो कहाँ पाया जाता है ये आपसे पूछा जा सकता है। तो तांबा पाया जाता है ललितपुर में। कहाँ पाया जाता है? ललितपुर ज़िले में उत्तर प्रदेश में तांबा मिलता है। इसके बाद पायरोफिलाइट एक जो है खनिज है, तो पायरोफिलाइट जो है ये झांसी, ललितपुर, महोबा और हमीरपुर ज़िलों में पाया जाता है। और इसका उपयोग भी जान लीजिए, पायरोफिलाइट आखिर है क्या नाम से जो है, तो इसका जो है उपयोग सहताप एवं सिरेमिक उद्योग जो है, सिरेमिक इंडस्ट्री आप जानते हैं, जहाँ पर जो है बर्तन इत्यादि जो है बनाए जाते हैं, उससे उसमें किया जाता है। डायस्पोर की अभी हमने बात की थी, तो डायस्पोर जो है महोबा, ललितपुर और जो है झांसी में पाया जाता है। अब एक प्रश्न एक बार पूछा गया था कि उत्तर प्रदेश में अभ्रक पाया जाता है कि नहीं पाया जाता है, तो उत्तर प्रदेश में अभ्रक नहीं पाया जाता है। जो बहुतायत में पाया जाता है वो कहाँ पर पाया जाता है? वो राजस्थान में पाया जाता है। यूरेनियम की हमने चर्चा की ही थी कि ललितपुर में सीमित मात्रा में पाया जाता है। इसको हम इसलिए रिवाइज कर रहे हैं कि आपको बिल्कुल याद हो जाए और क्वेश्चन इससे आपके गलत नहीं हो पाए। फिर बेस मेटल्स की बात करें तो ये केवल बांदा जिले से ही इसकी प्राप्ति होती है, क्योंकि ये भी थोड़ा सा रेयर है। फिर सल्फाइड, अभी रिसेंटली जो है सल्फाइड के लिए एक सर्वे हुआ था, उस सर्वे में ये पता चला कि ललितपुर और झांसी में जो है सर्वे के में ये आया कि इस आधारभूत सल्फाइड खनिज के बहुत से क्षेत्रों का होना पता चला है। अभी यहाँ पर उत्खनन वगैरह नहीं शुरू हुआ है, लेकिन चूँकि ये जियोलॉजिकल सर्वे चलता रहता है खनिजों के पता लगाने के लिए, तो इसका जो है पता लगाया गया है। अब हमने शुरुआत में चर्चा की थी उत्तर प्रदेश खनिज नीति की, तो सबसे रीसेंट खनिज नीति है, क्योंकि पहली नीति की तो हमने बात कर ली थी। इस समय जो वर्तमान में खनिज नीति आई है वो 2017 की है। सबसे रीसेंट कौन सी है खनिज नीति? 2017। तो यहाँ पर ईयर आपसे पूछा जा सकता है। अब कोई भी नीति होती है तो उसके कुछ गोल्स होते हैं और उसमें कुछ खास बातें होती हैं जो आपको पता होनी चाहिए। तो पहली चीज़ तो ये है कि ये खनिज नीति जो है कब आई, तो 30 मई 2017 को इस नीति को मंजूरी दी गई थी कैबिनेट के द्वारा। इसका मूल मंत्र रखा गया पारदर्शिता, समता और प्रभावशीलता, आम सहमति, कानून का राज, उत्तरदायित्व एवं भागीदारी। बहुत लंबा जो है इसका मूल मंत्र है, आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके मुख्य उद्देश्य क्या है, तो हर नीति उद्देश्य के साथ आई जाती है। तो सबसे पहली चीज़ है आर्थिक विकास वाली बात जो आ जाती है। उसके बाद खनिजों का संरक्षण करना, खनिज उत्खनन के दौरान पर्यावरण को भी संतुलन में रखना जिससे जो है पर्यावरण को नुकसान ना हो, खनिज क्षेत्र में रोजगार के अवसर को बढ़ाना और प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना और अवैध खनन पर अंकुश लगाना। ये तो जो है कुछ बहुत जनरल टाइप की हो गई जो आपसे नहीं पूछा जाएगा। आपसे पूछा क्या जाएगा कि इस खनिज नीति का लक्ष्य क्या है। तो इस खनिज नीति का ये लक्ष्य है कि जो राज्य के कुल राजस्व प्राप्ति होती है, राज्य का जो कुल राजस्व यानी रेवेन्यू की से इनकम है, उसके अंशदान को जब ये नीति बनी होगी तो 1.80% जो है खनिज का योगदान था उसमें, और इसको अभी पाँच वर्षों में तीन वर्ष बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया था। तो ये आपको लक्ष्य पता होने चाहिए। बाकी सब चीज़ें बहुत नॉर्मल हैं, पारदर्शिता कैसे होगी, आंकड़ों की उपलब्धता और इत्यादि, ये सभी जो है थ्योरेटिकल बातें हैं, इसमें बहुत ज़्यादा आपको जो है ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों खनिज वाला पोर्शन यहाँ ख़त्म हो जाता है। अब हम उत्तर प्रदेश की जल विद्युत परियोजनाओं की बात करते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश एक बड़ा राज्य है, जनसंख्या की दृष्टि से भी बहुत बड़ा राज्य है, तो यहाँ पर विद्युत की जो है जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है। अभी इसी साल जो अगर आप देखेंगे जनवरी में, सॉरी जून में उत्तर प्रदेश में अब तक की हाईएस्ट जो है डिमांड दर्ज की गई थी, जब पारा उनचास के आसपास जो है उनचास पचास जा रहा था उत्तर प्रदेश में। तो जल विद्युत परियोजनाओं के माध्यम से सर्वाधिक बिजली का उत्पादन होता आ रहा है, क्योंकि एक परंपरागत तरीका है। इसके लिए उत्तर प्रदेश में एक निगम बनाया गया, जिसकी आपसे तारीख पूछी जा सकती है। उत्तर प्रदेश जल विद्युत निगम लिमिटेड की स्थापना कब की गई थी? तो 14 जनवरी भूल भी जाइएगा तो वर्ष जरूर याद रखिएगा कि 2000 में इसकी स्थापना हुई थी। और अभी जो है जो वेबसाइट है राज्य सरकार की, उसके आधार पर एक आंकड़ा है कि राज्य सरकार की कुल विद्युत की स्थापित क्षमता लगभग कितनी है, इकसठ सौ साठ।
कितनी है? इकसठ सौ साठ मेगावाट है और जिसमें जल पनबिजली पर आधारित यानी जल विद्युत का हिस्सा जो है पाँच सौ बीस दशमलव पाँच जीरो मेगावाट है। तो आप देख सकते हैं कि बहुत बड़ा हिस्सा तो नहीं है, लेकिन जो है काफ़ी जो है जल विद्युत परियोजनाओं से भी आता है। और इसके लिए उत्तर प्रदेश में बहुत सारी जल विद्युत योजनाएं तैयार की गई हैं। तो वो कौन सी जल विद्युत योजनाएं हैं इसके बारे में आपसे प्लेस पूछ सकता है, कहाँ पर स्थित है या किस नदी पर स्थित है ये भी पूछ सकता है, क्योंकि जल विद्युत परियोजनाएं होती हैं तो उसमें बांध बनाना पड़ता है। तो सबसे पहले खारा की बात कर लेते हैं। खारा जो जल विद्युत परियोजना है ये असन नदी पर है और सहारनपुर में है। उसके बाद शीतला जल विद्युत परियोजना ये बेतवा नदी पर है, झांसी में। माता टीला बांध आपने नाम सुना ही होगा, तो अगला आप ऐसे याद कर लीजिए, माता टीला बेतवा नदी ललितपुर जिला हो गया। रिहंद आपको पता है सोनभद्र में, वहाँ पर रिहंद नदी बन बहती है, रिहंद नदी पे बना है रिहंद बांध और उसी नाम से उसकी परियोजना भी है। ओबरा ये भी सोनभद्र की है, ये भी रिहंद नदी पर ही बनी हुई है। निर्गजनी चितौरा ये अपर गंगा कैनाल या ऊपरी गंगा कैनाल जो मुजफ्फरनगर में है, इस पर बनी हुई है। सलवा भोला ये भी ऊपरी गंगा नहर पर ही बनी हुई जल विद्युत परियोजना है जो मेरठ ज़िले में आती है। फिर राजघाट की बात करें, ये बेतवा में है, ललितपुर में। तो ये जो है कुछ प्रमुख परियोजनाएं थी जल विद्युत जो आपसे पूछी जा सकती है। अब इसमें क्या नहीं आया, रामगंगा परियोजना ये कहाँ पर है? ये उत्तर प्रदेश के बिजनौर ज़िले में स्थित है। कहाँ पर है? आपसे ऐसे ही प्रश्न इससे पूछे जाते हैं फैक्ट के जो है कि कौन सी परियोजना किस ज़िले में है, किस नदी पे है। तो रामगंगा परियोजना निश्चित रूप से रामगंगा नदी पर है, बिजनौर में है। रिहंद जल विद्युत परियोजना जो है ये सोनभद्र में अभी हमने पढ़ा, पिपरी नामक स्थान पर रिहंद नदी पर एक बांध बनाया गया है और इसमें 50-50 मेगावाट विद्युत क्षमता के कई स्था जो है इकाइयाँ स्थापित की गई हैं। अभी एक दो को और मंजूरी बनी है जो मिली है जब मैंने यूपी करंट अफेयर्स में उसको पढ़ाया था। फिर माता टीला बांध या माता टीला जल विद्युत परियोजना ये झांसी के निकट ललितपुर में बेतवा नदी पर है और ये विद्युत गृह जो है मध्य प्रदेश के सहयोग से बना है। ये तो आपको पता ही था कि बेतवा नदी तो, लेकिन ये इसको दिखाने का मतलब ये है कि आपसे पूछा जा सकता है कि किस प्रदेश के सहयोग से परियोजना ये स्थापित हुई है, तो मध्य प्रदेश के सहयोग से स्थापित हुई है। फिर गंडक परियोजना, गंडक परियोजना गंडक नदी पर ही है और उत्तर प्रदेश के साथ साथ जो है ये बिहार की भी परियोजना है, क्योंकि उत्तर प्रदेश से प्रवाहित होते हुए गंडक नदी बिहार में चली जाती है, ये भी आप जानते हैं। उसके बाद एक बड़ी परियोजना है सोनभद्र की, गोविंद बल्लभ सागर पंत परियोजना, जिस जो पिपरी नामक जगह है सोनभद्र में, वहाँ पर स्थापित है। तो कुछ और नई जो है जो जल विद्युत परियोजनाएं हैं चिन्हित, उनकी हम बात कर लेते हैं। खेरी याद रख पाइएगा तो याद रखिएगा, ज़रूरी नहीं है सब इतना लोड लेने की। खेरी सहारनपुर में है, मेजा मिर्जापुर में, माधोवन माधो टू, तो माधोवन पीलीभीत में है, माधो टू शाहजहाँपुर में। बाण सागर परियोजना थोड़ी सी फेमस है, इसको याद रखिएगा, मिर्जापुर में है। बंदरान ललितपुर में है, ये नहीं पूछी जाएगी। कर्मनासा परियोजना कर्मनासा नदी पर ही है, चंदौली में। नाहिल शाहजहाँपुर में है, डुंडा पीलीभीत में, मलकपुर रेहनी। और इसमें से जो महत्वपूर्ण है वो रामगंगा है, जो अभी हमने पीछे भी चर्चा कर ली बिजनौर पे। फिर केन की शाखा एक, शाखा दो, बांदा केन नदी पर। इसके साथ ही आगे बढ़ते हैं। अब हम उत्तर प्रदेश में थर्मल पावर प्लांट्स की बात करते हैं, ताप विद्युत परियोजनाओं की। तो ताप विद्युत परियोजनाओं की आवश्यकता बहुत ज़्यादा है और ताप विद्युत परियोजनाओं के लिए बहुत सारे जो है सरकार प्रयास कर रही है। इन प्रयासों में अगर देखेंगे तो राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम के द्वारा कई सारी परियोजनाएं उत्तर प्रदेश में ताप विद्युत के लिए स्थापित हैं। इनका थोड़ा सा नाम पे ध्यान दीजिएगा। रिहंद, रिहंद जब आएगा तो सोनभद्र आपको याद ही हो गया होगा। टांडा, टांडा एक प्लेस भी है, ये अम्बेडकर नगर में पड़ता, पहले गोंडा में हुआ करता था। सिंगरौली सोनभद्र, ये भी आपको याद हो चुका होगा। दादरी, दादरी कांड से आप लोग को याद ही रहता होगा, दादरी कहाँ पर है, गौतम बुद्ध में है। ऊंचाहार में थर्मल पावर प्लांट है, कहाँ पर है, ऊंचाहार कहाँ पर है, रायबरेली में है। औरैया, तो ये सभी जो है क्या है, ये राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम के द्वारा स्थापित, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन के द्वारा स्थापित परियोजनाएं हैं उत्तर प्रदेश की। अब इसमें दो चीज़ें पूछ ली जाती हैं कि इसमें से आ, गैस आधारित कितनी है और कोयला आधारित कितनी है, तो इसको भी याद रख लीजिए, पूछा भी गया है। औरैया और दादरी ये गैस आधारित परियोजनाएं हैं और बाकी जितनी भी ऊपर लिखी हैं ये सब क्या है, सॉरी ये सभी जो है कोयला आधारित हैं। इसके बाद जो है उत्तर प्रदेश में राज्य विद्युत उत्पादन निगम के द्वारा भी कुछ जो है ताप विद्युत संयंत्र स्थापित किए गए हैं। तो वो ताप विद्युत संयंत्र कौन कौन सी जगहों पर हैं, एक तो अनपरा ये सोनभद्र में है, ओबरा सोनभद्र में है, पनकी कानपुर में है। कानपुर से जब आप दिल्ली वाले रूट पे आगे बढ़ते हैं तो पनकी एक स्टेशन भी पड़ता है, उसके साइड में दिखता भी है ये। हरदुआगंज अलीगढ़ में और परीक्षा झांसी में, परीक्षा बांध आपने सुना ही होगा, तो ये झांसी में। तो याद रखिएगा ये राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड के द्वारा स्थापित है। और इनमें से ओबरा ताप विद्युत संयंत्र जो है इसका निर्माण किसके सहयोग से हुआ था, ये प्रश्न पूछा जा चुका है। तो रूस के सहयोग से इसका निर्माण 1971 में हुआ था।
और अब आ जाते हैं, अभी हमने बात की थी राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 14 जनवरी सन 2000 को हुई थी। तो राज्य की संस्था है, ये आपको पता होना चाहिए। 14 जनवरी भूल भी जाइएगा तो 2000 पता हो जाए, पता होनी चाहिए। फिर उसके बाद जो है हरदुआगंज ताप विद्युत परियोजना, अभी हमने बात की, इसकी जो है खासियत क्या है? इसकी खासियत ये है कि ये उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी विद्युत गृह है और इसकी स्थापना 1942 में अलीगढ़ में की गई थी। कब की गई थी? 1942 में। इसकी विशेषता क्या है? सबसे पुराना विद्युत तापगृह है। और उसके बाद जो है हिंडाल्को का एल्युमिनियम प्लांट जो रेणुकूट में है, उसको विद्युत की आपूर्ति रिहंद परियोजना से ही होती है। इसके बाद आपसे पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश में क्या परमाणु संयंत्रों से भी बिजली का उत्पादन होता है? तो बिल्कुल होता है, बहुत ज़्यादा तो नहीं होता है लेकिन होता है। कहाँ से होता है? तो बुलंदशहर में नरौरा प्लांट है, जहाँ पर एकमात्र परमाणु संयंत्र उत्तर प्रदेश का स्थापित है और जिसकी जो है उत्पादन क्षमता 220 220 मेगावाट के दो रिएक्टर वहाँ पर कार्यरत हैं। तो मित्रों, इस तरह से आज के इस लेक्चर में बहुत बड़ा जो है लेक्चर नहीं था, छोटा सा लेक्चर था ले, और जितनी भी इंफॉर्मेशन थी सब जो है तथ्यात्मक थी, फैक्चुअल थी, इसलिए बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो को दो बार और देखिए, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें जो मैंने बताई हैं बीच-बीच में उनको जो है थोड़ा सा नोट कर लीजिए और याद कर लीजिए, उन्हीं में से क्वेश्चन आपको निश्चित रूप से एग्जाम में मिल जाएगा। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। आप सभी को नमस्कार, धन्यवाद।
तो अगर आप समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और हिंदी में ये चाहते हैं कि आपका स्कोर 60 में से 55 प्लस का रहे कम से कम, तो आप हमारी सामान्य हिंदी की ये बुक ले सकते हैं। ये बुक बेसिकली जितनी भी मानक पुस्तकें हिंदी की हैं और मानक शब्दकोश हैं उनके एक बृहद संकलन के आधार पर तैयार की गई है विश्लेषण के साथ में। इसीलिए 2016 से अब तक जितनी भी परीक्षाएं संपादित हुई हैं समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की, चाहे वो प्रीलिम्स परीक्षा हो चाहे मेंस की परीक्षा हो, तो उसके ऑब्जेक्टिव पेपर में इसमें हमेशा 55 प्लस क्वेश्चंस आए हैं, जो कि अपने आप में एक उल्लेखनीय उपलब्धि है। तो ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, जिसका लिंक आपको दिखाई दे रहा है। इसके अलावा ये ऑफलाइन भी अवेलेबल है बुक स्टोर्स पर, आप चाहें तो इसको मंगा सकते हैं। अगर आप समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी इस प्रकार से करना चाहते हैं कि आप इस बार ही इस परीक्षा को क्रैक करके अपना नाम सफल अभ्यर्थियों की सूची में दर्ज कराना चाहते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये सभी हमारे संस्थान के अब तक 2-3 परीक्षाओं में सफल अभ्यर्थियों का विवरण है, तो आप हमारे इस फाउंडेशन बैच से जुड़ सकते हैं, जो कि एक बेसिकली वीडियो लेक्चर्स प्रोग्राम है। इसमें आपको हमारे DECODE EXAM एंड्रॉयड ऐप के माध्यम से वीडियो लेक्चर्स, पीडीएफ में नोट्स और टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कराया जाता है।
और ये कोर्स इस तरह से डिजाइन किया गया है कि सभी जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो पूरी तरह से हर प्रकार से कवर हो जाते हैं। आपको किसी भी बाहरी स्रोत से कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं पड़ती है, क्योंकि सारा कंटेंट यहाँ पर सिस्टमेटिक ढंग से आपको प्रोवाइड किया जाता है और वीडियोस को कई बार प्ले करने की आपको सुविधा दी जाती है। इसी प्रकार टेस्ट भी आप जो है मल्टीपल टाइम्स जो है अटेम्प्ट कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे ये दो व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, इन पर R O R O foundation course आप लिखकर भेज देंगे तो आपको व्हाट्सएप पर ही सारी जानकारी दे दी जाएगी।